और डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग की डेफिनेशन भी आ चुकी है आप लोगों के बीच में। अब शुरू करते हैं biotechnology के एप्लीकेशन की कहानी। एप्लीकेशन की बात करेंगे अब, biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन। गले की बज चुकी है बैंड, लेकिन फिर भी रुकेगा नहीं आपका ये क्लास का सिलसिला। क्लास चलती रहेगी तब तक जब तक कि हमारा काम कंप्लीट नहीं हो जाता। जो उद्देश्य, जिस उद्देश्य से यहाँ खड़े हुए हैं, जब तक वो पूरा नहीं हो जाता तब तक क्लास चलती रहेगी, बिना ब्रेक के, बिना रुके, बिना थमे ये क्लास चलती रहनी चाहिए। ये दीपक जो जला है ये जला रहना चाहिए, तब तक जलते रहना चाहिए जब तक कि neet का एग्जाम पूरा सक्सेसफुली डन नहीं हो जाता। Question number one, which of the following technique does not serve the purpose of early diagnosis of the disease? अगर हम बात करते हैं अर्ली डायग्नोसिस की, तो अर्ली डायग्नोसिस में सीरम एंड यूरिन एनालिसिस नहीं कर पाती, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस कर सकती है, लेकिन सीरम यूरिन एनालिसिस तब की जाती है जब कोई इंसान रोगी हो जाता है, पेशेंट हो जाता है और उसको सिम्टम्स आने लगते हैं, मतलब ऑलरेडी बॉडी में पैथोजन का नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो इसलिए इस सवाल का आंसर हो जाएगा option number C. Next question आता है, जीन थेरेपी एक ऐसा मेथड है जो किसी जेनेटिक डिजीज को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है। ए का फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। आरएनए इंटरफेरेंस एक ऐसा मेथड है जिसमें हम सेलुलर डिफेंस की बात करते हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म होती है। एलाइजा जो होता है एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है जो एड्स में यूज किया जाता है, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन, और जेल इलेक्ट्रोपोरेसिस में डीएनए मॉलिक्यूल को सेपरेट करते हैं। तो बहुत ही आसान सवाल है। ए को हम मैच करेंगे फोर से, बी को मैच करेंगे हम, बी को मैच करेंगे थ्री से, सी को मैच करेंगे हम सेकंड से, और डी को मैच करेंगे वन से। तो आंसर बनेगा सी ऑप्शन बिना एनी कंफ्यूजन के। In gene therapy ADA gene deficiency जो होती है, जीन थेरेपी के प्रोसेस में the patient requires the periodic infusion of genetically engineered lymphocytes. क्यों? क्योंकि ये लिम्फोसाइट्स अमर कोशिकाएं नहीं होती, ये अमर नहीं होती, ये ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो कुछ दिनों के बाद डिजेनरेट हो जाएंगी। तो आप लिख सकते हैं these are not immortal cell, इसीलिए टाइम टू टाइम इसे पीरियोडिक इन्फ्यूजन कराना पड़ता है। तो बाकी सारे ऑप्शंस रॉन्ग हो जाएंगे, आंसर बनेगा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। तो याद रखेंगे ये लिम्फोसाइट्स मोर्टल सेल होती हैं, एक टाइम के बाद डिजेनरेट हो जाएंगी, तो फिर से नई सेल या नए उन एंजाइम्स को इंसर्ट करना पड़ेगा जो कि बॉडी में एडीए की कमी को पूरा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following statements are correct about the genetically engineered insulin. अब याद रखेंगे इसमें क्वेश्चन पूछा है उस पर ध्यान दें, ये कई बार डिस्कस भी किया हुआ है, क्लास में भी बताया हुआ होगा।
बहुत इंपॉर्टेंट बट बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन जिसे हम ह्यूम्यूलिन कहते हैं, सारा क्वेश्चन इस ह्यूम्यूलिन के ऊपर बेस्ड है जो एली लिली कंपनी ने बनाया था, जो मैच्योर इंसुलिन है। ध्यान रखेंगे ये एक मैच्योर इंसुलिन है विदाउट सी पेप्टाइड। इसका मतलब अब हमारा जो भी कंसेप्ट डिस्कस होगा वो इसी के इर्द गिर्द होना चाहिए। कह रहे pro hormone insulin contain extra stretch, मतलब हम बात कर रहे हैं जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन की, मतलब ये बात ह्यूमुलिन पे फिट नहीं होती जहां पे सी पेप्टाइड दिया होगा। सीधी सी बात है, गलत है। ए पेप्टाइड और B peptide chain of insulin were produced separated in E separately produced in the E coli, extracted and combined by creating disulphide. मतलब ये प्योरली रिलेटेड है ह्यूम्यूलिन से रिलेटेड, जो एली लिली ने किया था, अमेरिकन कंपनी ने, जो सबसे पहली बार eighteen ninety three, uh, 1983 में ये चीज़ प्रोड्यूस कराई थी, वो इसी मेथड से कराई थी। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। Insulin used for treating diabetes was extracted from cattle. Again cattle और पिग से जो बनाई गई है वो आर्टिफिशियली इस टेक्नोलॉजी से प्रोड्यूस नहीं की गई है, किसी और एनिमल से हम इंसुलिन एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये भी ह्यूमुलिन की बात नहीं करता है। फिर कह रहे हैं pro hormone insulin, again wrong, ये बात हो रही है मैच्योर इंसुलिन की, मतलब प्रो इंसुलिन की बात यहां भी नहीं होगी। कह रहे हैं pro insulin needs to be processed converting, तो ये नेचुरल इंसुलिन की बात कर रहा है जो पहले बनती है प्रो इंसुलिन के फॉर्म में। प्रो इंसुलिन में ए चेन भी होती है, बी चेन भी होती है, और ये दोनों के बीच में सी चेन लिंक करती है। जब मैच्योर होती है तो केवल ए और बी के बीच में डाइसल्फाइड लिंकेज रह जाती है, सी पेप्टाइड अलग हो जाता है। तो हम केवल मैच्योर इंसुलिन की बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे ये भी रॉन्ग है। Some patients develop allergy reaction due to foreign insulin, कह रहे हैं ये भी तब जब हम कैटल से यूज करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, ये तो ह्यूमन की ही इंसुलिन है। ये एडवांटेज है जेनेटिक इंजीनियरिंग की कि वहां पे इस ह्यूमन इंसुलिन का इस्तेमाल करने से एलर्जीज या कोई इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स नहीं होते। अब क्वेश्चन में पूछा क्या है, क्वेश्चन में पूछा क्या है, कौन सा करेक्ट है, तो आप देखेंगे केवल एक ऑप्शन सही बनता है, एक ऑप्शन सही बनता है जो कि है B option. B only correct means answer बन जाएगा बी ऑप्शन। तो कोई डाउट नहीं होगा इसमें, किसी बच्चे को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बहुत ही आसान। किसी का सर दर्द कर रहा है, कौन सा सर दर्द कर रहा है बेटा तुम्हारा, कौन सा sir, physics sir, chemistry sir, zoology sir, botany sir, कौन सा सर दर्द कर रहा है? अभी तो जूलॉजी की क्लास चल रही तो मुझे लगता है केवल जूलॉजी का सर दर्द कर रहा होगा तुम्हारा, जूलॉजी सर दर्द कर रहा है, बस थोड़ी देर और रुको, तुम्हारा जूलॉजी सर का दर्द भी गायब हो जाएगा, डोंट वरी। कोई बच्चा अंजलि को बुला रहा है, ओए अंजलि, अंजलि क्यों नहीं जवाब देती उस बालक का जो तुम्हें याद कर रहा है दिन और रात? उसके पास अब कोई और कुछ करने को रह नहीं गया है। चाहूंगा तुझे सांझ सवेरे, चाहूंगा तुझे अब सांझ सवेरे, कितना भी पढ़ूं अब पांव भी तेरे, लेकिन तू आवाज नहीं दे रही, तू आवाज क्यों नहीं दे रही अंजलि? वो सुनील शेट्टी तुम्हें आवाज दे रहा है अंजलि, ओ अंजलि, अंजलि आवाज दे रहा है इतनी देर से बेटा, उसकी बात क्यों नहीं सुनते अंजलि? अंजलि कोई नहीं बेटा, जवाब दो उस बेटे का, उस बालक का जवाब दो, नहीं तो वो पगला जाएगा। एग्जाम से पहले पगलाना अच्छी बात नहीं है अंजलि, ओए Anjali. Adenosine deaminase deficiency leads to एक ऐसा डिसऑर्डर जो एस सी आई डी, जिसे हम प्राइमरी इम्यूनोडेफिशिएंसी कहते हैं, सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी कहते हैं। किसी इंसान की इम्यूनिटी पुअर हो जाती है, बी सेल और टी सेल का फॉर्मेशन नहीं कर पाती है, तो उस इंसान की इम्यूनिटी कमजोर होने से उसे कई सारी बीमारियां हो जाती हैं और बेचारे की जल्दी एज में, अर्ली एज में डेथ होने की पॉसिबिलिटी होती है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं डिसफंक्शन ऑफ इम्यून सिस्टम से रिलेटेड एक इम्यूनोडेफिशिएंसी है, प्राइमरी इम्यूनोडेफिशिएंसी। नॉट करेक्ट पूछा है। अगला सवाल, pro insulin has extra stretch of peptide C peptide. मैंने कहा आपको एक चेन होती है ए, एक होती है बी, और इन दोनों के बीच में होती है, इन दोनों के बीच में होती है ये कनेक्टेड सी होती है, और ए और बी डाइसल्फाइड से भी लिंक्ड होते हैं, डाइसल्फाइड से भी लिंक्ड होते हैं, याद रखेंगे। कह रहे जब मैच्योर इंसुलिन बनती है तो खाली ए और बी रह जाते हैं, डाइसल्फाइड रह जाता है इनके बीच में, और सी पेप्टाइड अलग हो जाती है। क्वेश्चन कह रहा है pro insulin has extra stretch, सही बात है। Functional insulin has A and B chain linked together by hydrogen bond बोला है, यहाँ डाइसल्फाइड बॉन्ड हो जाएगा, तो यही रॉन्ग हो जाएगा, यही रॉन्ग हो जाएगा, आंसर बन जाएगा बी ऑप्शन। तुरंत फटाक से आंसर करें, बी ऑप्शन होगा बिना किसी डाउट के, फटाक से करेंगे। आरएनए आई में हम क्या करते हैं, हम करते हैं use of double stranded RNA, double stranded RNA जिसका इस्तेमाल करके हम किसी भी यूकैरियोटिक सेल में जैसे ही डबल स्ट्रैंडेड आरएनए का फॉर्मेशन होता है वो इंड्यूस करता है, ये इंड्यूस करता है आरएनए इंटरफेरेंस को। ये एक ऐसा मेथड ऑफ सेलुलर डिफेंस है जो हर यूकैरियोटिक सेल के अंदर पाया जाता है। जैसे ही कोई फॉरेन डीएनए, जो फॉरेन आरएनए डबल स्ट्रैंडेड आरएनए का फॉर्मेशन करे या कोई ऑर्गेनिज्म डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाता है, इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को ब्लॉक या ब्रेक करने के लिए वहां पे डाइसर नाम की प्रोटीन एक्टिवेट हो जाती है। एक एंजाइम है जो कि आरएनए कैटेगरी का होता है, आरएनएज कैटेगरी का होता है, राइबोन्यूक्लियेज होता है, जो कि इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए के छोटे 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 फ्रैगमेंट कर देता है। 21 टू 23 बेस पेयर्स का सीक्वेंस ये काट देता है, तोड़ देता है। इसे कहते हैं एस I R N A, इसे कहते हैं स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनएज। अब क्या होता है, यहाँ दूसरा एक एंजाइम एक्टिवेट होता है, एक टाइप ऑफ अनदर आरएनए जिसे कहते हैं स्प्लाइसर एंजाइम। क्या कहते हैं इसे? कहते हैं स्प्लाइसर आरएनएज कहते हैं। अब ये जो स्प्लाइसर होता है इसमें से ये सेंस स्ट्रैंड ऑफ आरएनए को डाइजेस्ट कर देता है। बस इतना ही याद रखें मोटा मोटी कि सेंस आरएनए को ये डाइजेस्ट कर देता है और एंटी सेंस आरएनए के साथ ये जुड़ा होता है, एंटी सेंस वाली साइड से जुड़ा होता है, सेंस आरएनए को डाइजेस्ट कर देता है। इसीलिए वो जो पैथोजन होगा या वो जो ऑर्गेनिज्म होगा उसका ट्रांसलेशन नहीं हो पाता। ट्रांसलेशन का प्रोसेस पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल ये प्रोसेस है, याद रखेंगे। ट्रांसक्रिप्शन तो वो कर पाएगा, एमआरएनए तो वो बना पाएगा, लेकिन ट्रांसलेशन जो हो जाएगा वो ब्लॉक हो जाएगा। तो एक ऐसा प्रोसेस जिसमें ट्रांसलेशन अफेक्ट हो जाती है, प्रोटीन की सिंथेसिस ऑर्गेनिज्म नहीं कर पाता है, प्रोटीन सिंथेसिस स्टॉप हो जाती है, इसी को कहते हैं हम आरएनए इंटरफेरेंस, जो कि एक natural method of cellular defence है। ऑल यूकैरियोट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is true for golden rice. Golden rice मतलब एक ऐसा राइस वेरिएंट जिसके अंदर इन्होंने, इसके अंदर इन्होंने जीन इंसर्ट कर दिया बीटा कैरोटिनॉइड का, और ये बीटा कैरोटिनॉइड वाला जो जीन है बेटा, ये बीटा कैरोटिनॉइड वाला gene vitamin A, pro vitamin A कहा जाता है। और विटामिन ए नाइट ब्लाइंडनेस या आइज से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए रामबाण साबित हुआ। इस प्रोसेस को बायोफोर्टिफिकेशन कहा जाता है, जिसमें न्यूट्रिएंट एनरिचमेंट कर दी गई है। ऑलरेडी उसमें फूड क्वांटिटी थी, फूड के अंदर फूड प्रेजेंट था, लेकिन उसको और रिच कर दिया है उससे विटामिन प्रोड्यूस करा के। तो गोल्डन राइस में इसको गोल्डन क्यों कहा? क्योंकि इसके सीड्स जो थे वो येलोइश इन कलर थे। तो विटामिन ए की डेफिशिएंसी की वजह को दूर करने के लिए साइंटिस्ट ने इस गोल्डन राइस की डिस्कवरी करी। विटामिन ए रिच था, it the gene taken from daffodil narcissus pseudo narcissus नाम जिस प्लांट का था उससे उसके जीन आइसोलेट किए थे या फिर बैक्टीरिया से ऑब्टेन किए थे जिसका नाम था इरविनिया, और इसका इस्तेमाल किया जाता है उस उन एरियाज में जो लोग जो लोग फूड प्रॉपर अफोर्ड नहीं कर पाते, कह रहे उनके फूड के अंदर, कह रहे हैं शुगर और कार्बोहाइड्रेट कंटेंट, बाकी न्यूट्रिएंट तो मिल रहे थे, लेकिन विटामिन की डेफिशिएंसी की वजह से उनमें आइस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही थी। बड़े घरों की बात नहीं हो रही जिनको भगवान का दिया हुआ सब कुछ मौजूद है, कह रहे उन लोगों में जहां पे फूड उतना प्रॉपर नहीं मिल पाता है, सारे विटामिन उनको प्रॉपर नहीं मिल पाते, उनके लिए ये रामबाण है।
तो इस तरह की डिस्कवरी biotechnology ह्यूमन के बेनिफिट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी। पेस्ट रेजिस्टेंस रॉन्ग है, ड्रॉट रेजिस्टेंस रॉन्ग है, yellow grains because of gene introduced primitive variety of rice wrong है, तो केवल एक ऑप्शन सही है, दैफोडिल, दिल वालों की बात है, आंसर करेंगे ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what triggers activation of protoxin. तो ये बीटी मतलब वाला केस भी हमारा आ चुका है, इससे भी क्वेश्चन अगर पूछे जाएंगे तो आप फटाक से कर लोगे। जैसे ही इसे इंसेक्ट पेस्ट खाता है, एल्कलाइन पीएच गट वॉल में जब उसे मिलता है तो वो एक्टिव हो जाता है, इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन एक्टिव टॉक्सिन बन जाता है और वो उस एनिमल की डेथ का कॉज बन जाता है, पेस्ट की डेथ का कॉज बन जाता है। आंसर सी बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच करने का, बीटी कॉटन को मैच करेंगे हम बैसिलस थुरिंजिएंसिस से, एडीए जीन को हम रिलेट करेंगे, एडीए जीन जो एससीआईडी जीन थेरेपी से रिलेटेड, आरएनएआई सेलुलर डिफेंस है और पीसीआर जो है वो डिटेक्शन ऑफ एचआईवी के लिए है एनसीईआरटी का। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, इसको जरूर आप पढ़ लें, एक बार ढंग से इसको देख लें इस ऑप्शन को, इतने से ही आपका रिवीजन हो जाएगा, सारी चीजें रिकॉल हो जाएंगी। ए का फोर ऑप्शन हो जाएगा, बी का वन हो जाएगा, बी का वन हो जाएगा, सी का टू हो जाएगा और डी का डी का थ्री हो जाएगा। आंसर ए ऑप्शन होगा। कुछ भी नहीं छूट रहा है, चैप्टर के ऑलमोस्ट सारे पार्ट कंप्लीट हो जा रहे हैं। एंटी सेंस टेक्नोलॉजी रिलेट करती है, एंटी सेंस टेक्नोलॉजी रिलेट करती है piece of RNA that is complementary to the sequence used to stop the expression of the specific gene. RNA polymerase, cell displaying foreign antigen, production of somaclonal variation, एकदम रॉन्ग है, तीन ऑप्शन बिल्कुल गलत, केवल एक ऑप्शन सही, option number A. Next, choice of BT toxin gene depends upon, BT toxin gene depends upon type of crop, type of targeted pest, type of vector. तो पहले दो ऑप्शन आपको सही लगेंगे। आप देखो एनसीईआरटी की लाइन ही है। अगर हम बीटी टॉक्सिन जीन की बात करते हैं तो ये स्पीशीज ग्रुप स्पेसिफिक होता है, हमेशा स्पीशीज स्पेसिफिक होता है, किसी पर्टिकुलर इंसेक्ट ग्रुप के अगेंस्ट ही ये पर्टिकुलरली एक्टिव होता है। तो किसी पर्टिकुलर क्रॉप में और किसी पर्टिकुलर टारगेटेड पेस्ट के लिए एक्टिवेट होगा, तो मतलब इसका हम इस्तेमाल करते हैं क्रॉप को पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने के लिए, डी ऑप्शन के साथ both will be correct. Type of crop and type of targeted pest, क्योंकि अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग पेस्ट होते हैं, अलग-अलग परेशानियां होती हैं और उनकी परेशानियों को दूर करने का यही एकमात्र बेहतरीन तरीका। रिगार्डिंग रिट्रोवायरसेस क्या सही है? रिट्रोवायरस मतलब वो वायरस, एक RNA virus that can synthesize DNA during infection कर सकता है बिल्कुल, और DNA virus wrong, single standard DNA virus, double standard RNA virus ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एचआईवी एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए भी हो सकता है, तो आरएनए वायरस जो अपना डीएनए बना सकता है इन्फेक्शन के दौरान, तो answer A will be correct.
Which gene isolated from Bacillus thuringiensis for corn borer? जैसे कि हम जानते हैं cotton boll worm, cotton boll worm एक हो गया और दूसरा है कॉर्न बोरर। ये दो वेरिएंट्स जो हैं इनके लिए हमने जो जीन यूज किया था, ये पेस्ट हैं तो इनके लिए जो जीन यूज किया था, एक था जीन याद रखेंगे हम तीनों स्मॉल में लिखते हैं cry gene, C R Y crystalline form में इनसे प्रोटीन ऑब्टेन की गई थी, इसलिए इस जीन को हम लिखते हैं क्राई। प्रोटीन होती तो capital C small R Y लिखते, तो cry one A C with cry one with cry two A B, ये दोनों यूज हुए थे बॉल वर्म के लिए, और कॉर्न बोरर में क्राई वन ए बी का जीन का इस्तेमाल किया गया था, तो cry one A B will be the correct. H L A का मतलब यहाँ पे अगर कंफ्यूजन हो तो आपको पता होना चाहिए, हमारी बॉडी की सेल में हर सेल के सरफेस पे एक स्पेसिफिक एंटीजेनिक एक्सप्रेशन होती है जिसे हम कहते हैं ह्यूमन ल्यूकोसाइट एंटीजन। तो हमारी बॉडी के अंदर हर सेल अपनी यूनिक सेल सरफेस रिसेप्टर या सर, सरफेस एंटीजन एक्सप्रेस करती है। इस सरफेस एंटीजन को हम कहते हैं, जो कोड करता है जीन उस पर्टिकुलर रिसेप्टर को, उसे एच एल ए कहा जाता है। पहली बार इसे ल्यूकोसाइट में डिस्कवर किया गया था, इसलिए नाम रखा गया था H L A, human leukocyte antigens. ठीक है बेटा जी, तो याद रख सकते हैं, बाकी और कोई जरूरत नहीं है। ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल correct, B will be correct option. अगला सवाल, made crops more tolerant to abiotic stresses. जब हम जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को हमने टॉलरेंट बनाया है अबायोटिक स्ट्रेसेस, ड्रॉट या किसी भी ऐसे वातावरणीय परिवर्तन के आधार पर जो कि कह रहे हैं कोई भी ऐसी सिचुएशन जिसको प्लांट आसानी से टॉलरेट कर सकता हो। Reduced reliance on chemical pesticide. हम अगर ग्रीन रेवोल्यूशन का वो देखें कि जब ग्रीन रेवोल्यूशन चरम पर था तो उस समय केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड का इस्तेमाल बहुत हुआ, नो डाउट हमने बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रोडक्शन कर लिया, लेकिन उसने नेचर को भी हार्म किया। तो नेचर को हार्म से बचाने के लिए हमने जेनेटिक मॉडिफिकेशन करना शुरू किया और इससे हमारा केमिकल पेस्टिसाइड को लेकर के रिड्यूस रिलायंस, मतलब हमारा भरोसा जो केमिकल पेस्टिसाइड से था वो हमने कम कर दिया। Increased efficiency of mineral uses by plant, correct है, प्लांट की एफिशिएंसी बढ़ी जो कि मिनरल का एफिशिएंट यूटिलाइजेशन करते हैं, और एनहांस न्यूट्रिशनल वैल्यू जिसे हम कहते हैं बायोफोर्टिफिकेशन। तो all of the following, all the four will be correct option. तो आंसर बनेगा, ये पूरी एनसीईआरटी कवर हो गई आपकी, एनसीईआरटी की हर बात कवर हो गई, पूरी लाइनें कवर हो गई हैं, ध्यान रखेंगे बहुत ही आसानी से। नई एनसीईआरटी ने कुछ टर्म इंट्रोड्यूस किए हैं, आपको पता होगा, आपने पढ़ा भी होगा, सोमैटिक हाइब्रिड्स के बारे में पढ़ा होगा, एक्सप्लांट्स के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होगा।
ये आपको बॉटनी में पढ़ाया गया है, माइक्रो प्रोपेगेशन। प्लांट के किसी भी ऐसे पार्ट को अगर हम आइसोलेट करें, रूट स्टेम लीफ कोई भी ऐसा पार्ट अगर हम आइसोलेट करें और उससे पूरा प्लांट डेवलप कर सकते हो, तो उस पार्ट को हम कहते हैं एक्स। मतलब किसी लिविंग प्लांट का पार्ट जो अब निकाल दिया गया है उसे कह रहे हैं एक्स। एक्स के बारे में आपसे बढ़िया तो कोई जानता ही नहीं होगा, कितने न जाने कितने आए और कितने गए, आपकी लाइफ में न जाने कितने आए और कितने एक्स हो चुके हैं। तो उस पार्ट, ओरिजिनल पार्ट से डिटैच करके जो पार्ट निकाल लिया जाता है और उसका इस्तेमाल किया जाता है नए पूरे प्लांट को ग्रो करने के लिए, इसको कहते हैं माइक्रो प्रोपेगेशन। उस पार्ट को कहते हैं एक्स प्लांट, और इस फेनोमेनन को आप देखोगे इसे कहते हैं प्लांट टिश्यू कल्चर। टोटीपोटेंसी भी आप जानते होंगे, ability of a ability of organisms, जहां पे हम किसी एक पर्टिकुलर सेल से पूरी बॉडी का फॉर्मेशन कर सकते हैं। A single cell has ability to form complete body of the organism, इसी को कहा जाता है तोतीपोटेंसी। क्या कहते हैं? तोतीपोटेंसी। सिंपल है, the potential to form the complete body. समझ आ गई बात? तो ये चीज आप पढ़ सकते हो, इंपॉर्टेंट है, नई एनसीईआरटी ने ऐड किया, बाकी तो आप जानकार हो ही। GM has been used to create tailor-made plant to supply alternative to industries in the form of starch fuel. NCERT की लाइन है, करेक्ट है। BT cotton is the only variety of BT. Only variety नहीं है, बहुत सारी वैरायटी बनाई गई थी, कॉटन हो, कॉर्न हो, मेज हो, बहुत सारे ऐसे बनाए गए थे, तो इसको रॉन्ग कर देंगे, एक सही हो जाएगा। Statement one correct, statement one correct, uncle A correct uncle है ये। अगला सवाल, ग्रीन रेवोल्यूशन सक्सेसफुल हुआ, ट्रिपल कर दिया इसने फूड सप्लाई को, लेकिन it was not enough to feed the growing. भाई साहब जनसंख्या तो आपको पता ही है, इंडिपेंडेंस के टाइम पे हमारी जनसंख्या कितनी थी, और ऐसे रॉकेट की स्पीड से भागी कि भाई साहब जैसे ही आज़ादी मिली, वर्ल्ड इंडिपेंडेंस, जैसे ही हमको वर्ल्ड में, जब इंडिया को, वर्ल्ड की तो बात छोड़ो, इंडिया की बात करते हैं, जब हमें उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आज़ादी मिली, हमारे देश के लोगों ने आज़ादी का सही मतलब समझा। आज़ादी का असली मतलब समझने के बाद हमने अपनी जनसंख्या को चरम पर पहुंचाया। कसम खाई थी कि भाई अंग्रेजों के वजह से हम जो दबे कुचले रह गए, हमारी जनसंख्या कम रह गई, अंग्रेजों के जाने के बाद इसमें कमी नहीं आनी चाहिए। धीरे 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 हमने अपनी जनसंख्या को रॉकेट की स्पीड से बढ़ाया और जैसे जैसे 2000 सन 2000 तक हम पहुंचे, हमने पूरे विश्व में जलवा कायम कर दिया। हर छठा इंसान जो था वो हिंदुस्तानी था, जिस पे हमें गर्व है, आज भी गर्व है हमें कि हम हिंदुस्तानी हैं। हर छठा इंसान, मतलब वर्ल्ड पॉपुलेशन 6 बिलियन थी, इंडिया की पॉपुलेशन 1 बिलियन क्रॉस कर चुकी थी।
तो मतलब हमने आज़ादी का असली मतलब समझा जब हम आज़ाद हुए, और उसके बाद आज़ादी का ऐसा हमने मतलब माहौल बनाया कि विश्व में हम छठे हो गए। और आज तो ऐसी सिचुएशन है कि भारत ने चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है, और इंशाअल्लाह ये मेंटेन रखेंगे हम। हम कसम खाते हैं कि भारत कभी पॉपुलेशन के मामले में नीचे नहीं आएगा, हम पूरे लोग ये मिलकर के कसम खा सकते हैं। जय हिंद। मैं हिंदुस्तानी हूं और मुझे हिंदुस्तानी होने पर गर्व है, और अगर आपको भी है तो थम्स अप होना चाहिए। चैट बॉक्स में हिंदुस्तानी होने पर सभी लोगों को गर्व होना चाहिए। भर दें ये, ये लाइन भर दें, ये पूरा का पूरा माहौल बना दें कि भाई साहब हम हिंदुस्तानी हैं। लव you love you, तूफान मचा देंगे, आग लगा देंगे पूरे विश्व में, हिंदुस्तानियों से आगे कोई नहीं जा पाएगा, इसकी गारंटी लेते हैं, कसम खाते हैं। आप भी डॉक्टर बनना तो लोगों को समझाना कि भाई साहब कैसे इंडिया की पॉपुलेशन बड़ी होगी। एक तो भाई साहब जब आज़ादी मिली बिजली पानी की व्यवस्था भी नहीं थी, लेकिन फिर भी हम हार नहीं माने। खाने पीने को भी नहीं था, फिर भी हम हार नहीं माने। हमारे देश की गरीबी हमारी जनसंख्या को रोक नहीं पाई। मतलब डार्विन के हिसाब से अगर फिटेस्ट जनरेशन कहीं भी रहती है, जैसे डार्विन ने कहा था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो सबसे ज्यादा बच्चा पैदा करने की एबिलिटी रखते हैं वही फिट है। और हिंदुस्तानियों ने साबित कर दिया है पूरे विश्व में कि हम सबसे फिट लोग हैं। लव you love you, मेरा बच्चा है तो, मेरा बच्चा है तो। इनकरेक्ट ऑप्शन, तो भाई साहब पहले ही ऑप्शन ने बिल्कुल तूफान मचा दिया, पहले ही ऑप्शन ने तूफान मचा दिया। Tripling the food supply but it was not enough to feed the growing population. कह रहा है, कह रहा है खाना हमने तीन गुना बढ़ा लिया लेकिन फिर भी हमारा पेट नहीं भर रहा था, हमारा खाना नहीं, पेट नहीं भर रहा था भाई साहब। The choice of genes does not depend upon the crop and target, does not बोला है मतलब रॉन्ग हो गया ये। GM plants show increase efficiency of mineral uses, सही बात है, मतलब ये जो है खाली बी ऑप्शन रॉन्ग होता है, बी ऑप्शन रॉन्ग होता है, ओनली बी इज करेक्ट। ठीक है बेटा, ओनली बी इज करेक्ट। फिर कह रहा है genetically engineered insulin is considered better for human diabetic patient over isolated from animals. कह रहे हैं ये बेहतर क्यों हुआ होगा, क्योंकि एनिमल से जब निकालते रहे होंगे तो कोई ना कोई एलर्जी या कोई जेनेटिक कोई इम्यूनोलॉजिकल रेस्पॉन्स तो होता ही होगा ना। कह रहे हैं insulin expressed in bacterial cell are lower molecular weight, wrong है। Insulin from other animal not pure, wrong है। Genetically engineered insulin will not elicit immunological response, बिल्कुल सही है। जेनेटिकली इंजीनियर्ड रॉन्ग है, एक ही ऑप्शन सही बनेगा और हम यहां लिखेंगे सी ऑप्शन। क्या लिखेंगे? C option. Love you love you, सारे बच्चे इंडियन होने पे गर्व कर रहे हैं, मुझे भी गर्व है, मुझे भी गर्व है मामा।
Maximum number of existing transgenic animals mice, 95% जो हैं वो माइस हैं। बाकी हमने ट्रांसजेनिक कौवा भी बनाया है, ट्रांसजेनिक नहीं कौवा नहीं काऊ, काऊ भी बनाया है, पिग भी बनाया है और फिश भी बनाया है, बट सबसे ज़्यादा कौन है? वो है 95% माइस। बंदर भी हैं, रैबिट भी हैं, लेकिन हम सबसे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं किसको? माइस को। माइस का इस्तेमाल हमारे लिए इजी टू हैंडल है। मंकी और गाय के ऊपर इस्तेमाल किए जाने पे अगर हम कहें तो ये कह रहे हैं इनको प्रोसेस करना, इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करना कंपैरेटिवली टफ होगा, इसलिए हम आसानी से इन ट्रांसजेनिक माइस का इस्तेमाल कर रहे हैं। इवन पोलियो वैक्सीन और उसकी सेफ्टी चेक करने के लिए पहले मंकी यूज़ किए जाते थे, लेकिन अब हम ट्रांसजेनिक माइस का इस्तेमाल करके अपनी साइंस और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आज बहुत सारी वैक्सीन और केमिकल सेफ्टी चेक करने के लिए ट्रांसजेनिक एनिमल्स यूज़ कर रहे हैं, उन्हें बना रहे हैं। ट्रांसजेनिक का मतलब वो होता है ऐसे एनिमल्स जिनके पास जीन किसी और का होता है अपने जीन के साथ साथ। तो आंसर बनाएंगे डॉक्टर बी को। Next question, first transgenic animal buffalo नहीं, Rosie was first transgenic cow. Restriction enzyme used in isolation of DNA from other macromolecules. Restriction enzymes are used to isolate नहीं, कट करने के लिए यूज किया जाता है। Downstream processing one of the step in recombinant DNA technology, बिल्कुल सही बात है। Disarmed pathogenic vectors are also used in transfer of recombinant DNA into host, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। तो मतलब हमारे पास सी और डी सही है, ए और बी रॉन्ग है। क्वेश्चन में क्या पूछा, which of the two statements have mistakes, तो ए और बी हैव मिस्टेक्स। यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, मिस को टेक हुआ है, तो आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो ये देखें ए एंड बी रॉन्ग है, क्या रॉन्ग है? ए और बी रॉन्ग है। चलें आगे चलते हैं। Which of the following protein is present in milk, तो अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन एनसीईआरटी का लाइन है, बिना किसी डाउट के आप आंसर बना दोगे option number A, alpha lactalbumin 2.4 gram per litre. याद रखेंगे प्रोटीन एनरिचमेंट जो कि 2.4 ग्राम पर लीटर हमने कर दिया था, जो कि एक मोर बैलेंस्ड डाइट कहा जाता है ह्यूमंस के इन्फेंट्स के लिए, जो कि एज कंपेयर टू जो नेचुरल काउ मिल्क है उससे ज़्यादा मोर बैलेंस्ड है। एनसीईआरटी की लाइन है, याद रखेंगे, बेटर है, हेल्दियर है। अगला सवाल है biological products, useful biological products are obtained from transgenic animals to treat the disease like. कह रहे हैं ऐसे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट जो ट्रांसजेनिक एनिमल्स से ऑब्टेन किए जाते हैं, जिनका इस्तेमाल किया जा रहा है बीमारियों को ट्रीट करने के लिए। एड्स का ट्रीटमेंट तो भाई साहब अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन हाँ जेनेटिक डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट के लिए हम ट्राई कर रहे हैं कि हो सकता है कुछ आने वाले समय में हम एम्फिसीमा अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन या फिर सिस्टिक फाइब्रोसिस या फिनाइल कीटोनूरिया जैसे जेनेटिक डिसऑर्डर्स का ट्रीटमेंट कर पाएं आने वाले समय में। तो एड्स का तो ट्रीटमेंट हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो जेनेटिक डिसऑर्डर है ही नहीं। तो आंसर बना सकते हैं one three and four, one three and four, तो वन थ्री एंड फोर का हो जाएगा करेक्ट बी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? B option. Next question, amount of alpha lactoalbumin. देखो क्वेश्चन आ गया वही सेम क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में दो पॉइंट्स हैं, ध्यान रखो। एक तो ये अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन है और ये ट्रांसजेनिक काउ से रिलेट किया गया है, मतलब मिल्क में अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन ट्रांसजेनिक काउ और 2.4 ग्राम पर लीटर जीपीएल, याद रखेंगे 2.4 ग्राम पर लीटर यहाँ पे एनरिच किया गया था। More balanced diet for human infants than natural cow milk, answer will be B. अगला सवाल जीईएसी से related, which of the following, which one of the following statement is correct? It will make decision regarding the validity of genetic modified research. It will make the decision regarding the safety. बिल्कुल सही, इसका मतलब सारे ही ऑप्शन सही हो जाते हैं, कहीं कोई गलती नहीं है। एनसीईआरटी में ही ये सारे पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। It will it will take decision, it will determine the, it will take decision with respect to safety of the genetically modified organisms. Public services में यूज करने से पहले उसको नेचर को लेकर के उसकी एनालिसिस की जाएगी, कॉस्ट बेनिफिट बेनिफिट एनालिसिस की जाएगी, नेचर को ये हार्म करेगा या इसको कोई, इससे कोई नुकसान नहीं है, इन सब चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाएगा और ultimately all of the above correct हो जाएंगे। आंसर हो जाएगा D option. Genetic modification have when such organism introduced, therefore Indian government have, बिल्कुल सही है चारों ऑप्शन, तो all of the above correct, fourth option. तो भैया कंप्लीट biology का महा रिवीजन एंड गेम के साथ कंप्लीट हो चुका है।